हलो स्टूडेंट्स, चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं, क्लास सेवंथ का फर्स चेप्टर इंटीजर्स, एक्सिसाइज 1.1 बट इसको स्टार्ट करने से पहले आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि इंटीजर्स क्या होते हैं इंटीजर्स होते हैं जी, नेगेटिव नंबर भी, पॉजिटिव नंबर भी, जीरो भी, तो रफ लेंगविज में हम इसको ये कह सकते हैं कि all the numbers on the number line, they are called as integers, नंबर लाइन आप सबने देखी होगी, 0, minus 1, minus 2, minus 3, 0 से left hand side पे सारे negative integers और 0 के right hand side पे सारे positive numbers, so on, इसी तरह से counting आगे चलती रहती है कुछ basic सी चीज़ें बता दूं कि 0 से अगर हम left side को जाएंगे, तो numbers decrease होने शुरू हो जाएंगे मतलब कम होने शुरू हो जाएंगे, छोटे होने शुरू हो जाएंगे, और अगर right side पे आएंगे, तो numbers बड़े होने शुरू हो जाएंगे आप ऐसा कह सकते हो कि number line पे अगर right side को जा रहे हैं, तो numbers बड़ रहे हैं, left side पे जाते हैं 0 के, तो हमारे numbers कम होते हैं तो इसी तरह से अब देखें, जैसे 0 है, 0 से बड़ा 1, 1 से बड़ा 2, 2 से बड़ा 3 and so on 0 से छोटा minus 1, minus 1 से छोटा minus 2, minus 2 से छोटा minus 3, minus 3 से छोटा minus 4 तो हम यह कह सकते हैं कि negative में, जिस number के साथ minus का sign लगा होगता है actually वो जितना बड़ा होगा, वो उतना ही छोटा होगा अगर मैं बोलू, minus 5 और minus 4, तो कौन बड़ा है? अगर minus ना हो, तो हम कहेंगे 4 छोटा है, 5 बड़ा है पट negative के case में, minus 4 बड़ा है, minus 5 छोटा है क्योंकि जैसे-जैसे left side को जाते जाएंगे, numbers जो हैं, वो decrease करते जाते हैं तो चलिए हम start करते हैं, first question Use the appropriate symbols यह symbol यूज करना है, greater than का, less than का, या equal to का, to fill the blanks आप देखिए, minus 3, minus 5 अभी आपको बताया कि minus 3 बड़ा है कि minus 5 बड़ा है minus 3 is greater than minus 5, क्योंकि दोनों terms negative हैं और negative term में, जो छोटा number होता है, वो actually बड़ा होता है because minus 3 is closer to 0 यह देखिए, यहाँ यह minus 3 है और minus 5 यहाँ आगे कहीं होगा तो जो number, number line पे right side पे होते हैं, they are greater आप इसको किसी भी तरह से याद रख सकते हैं, दो तरीके हैं या तो number line से याद रखिए यहाँ फिर simple language में ऐसा याद रखिए कि negative में जो number चोटा होगा, वो actually बड़ा होगा तो minus 3 is greater, तो हम यह sign यहाँ पुट कर देंगे फिर minus 2, 5 minus 4, अब पहले इसको solve करेंगे 5 minus 4 क्या होता है, 1 minus 2 और 1 तो अब minus 2 बड़ा है कि 1 बड़ा है, obviously 1 is greater क्योंकि यह negative है negative numbers हमें शाँ positive numbers से चोटे होते हैं तो this is 8 minus 4, 4, अब 4 और minus 3 का comparison है तो 4 is greater, minus 6 और यहाँ 5 minus 0, 5 तो 5, negative number obviously चोटा होगा, 5 बड़ा होगा तो यह sign 5 and 8 minus 3 क्या होता है, 5 तो 5 और 5, both terms are equal, तो हम equal to का sign डालेंगे और 0 और minus 3, 0 सारे negative numbers से बड़ा है तो this is greater, और जो number greater हो, यह greater का sign देखिए G, हमने signs कहां से लिए है, यह G, G होता है greater तो यह sign, यह, that is greater के लिए यूज़ होता है और L होता है less, तो यह less के लिए यह sign यूज़ होता है चलिए अब second question पे आते हैं arrange the falling integers as ascending order इसका आपने ascending order लगाना है ascending order क्या होता है? पहले छोटी time, then बड़ी, बड़ी, बड़ी और last में सबसे बड़ी तो अब देखिए, इसमें सबसे छोटा number कौन सा है? पहले positive numbers तो बड़े ही होंगे, उनको side पे रहने दीजिए negative में देखिए कौन सा सबसे छोटा है? negative numbers हैं कौन से? minus 2, minus 43, minus 35, minus 10 तो इन में से सबसे छोटा कौन सा होगा? ये minus 43, क्योंकि चाहिए ये 43 है लेकिन negative sign के साथ है, तो negative में जो number जितना बड़ा होता है तो सबसे पहले minus 43, then उसके बाद minus 35 this is ascending order, minus 35, उसके बाद minus 10, then minus 2 अब negative numbers complete होगे, अब positive numbers में देखिए 12 है, 31 है, 7 है, तो 7 सबसे छोटा, then इन में 12, और फिर दन 31 this is the ascending order, same way second part है तो सबसे छोटा number इन में से कौन सा है? ascending order, minus 20, then उससे बड़ा, minus 5, then 0, then 4, 5 और 13 minus 20 सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा, फिर ये उससे बड़ा 0 जो है सारी negative numbers से बड़ा होता है, positive numbers से छोटा होता है तो ये होगया हमारा ascending order then अगला question है, arrange in descending order descending order क्या होता है? पहले सबसे बड़ा number लिखो, then चोटा चोटा करते हुए, last में सबसे चोटा number तो हम यहाँ देखते हैं सबसे बड़ा number इन में से कौन सा है? obviously अब हमें positive numbers देखने पड़ेंगे तो सबसे बड़ा 46, this is descending order 46, उसके बाद देखें, 0, minus 7, 19 है, 46 हो गया, then this 19 उससे चोटा, फिर 8 उससे चोटा, फिर 0, फिर minus 3, then minus 7, and then minus 23, this is the descending order पहले सबसे बड़ा number, फिर यह उससे चोटा, then उससे smaller, smaller करते हुए हम last तक पहाँच गए next देखिए, descending order, आप सबसे बड़ा देखिए, 30, फिर उसके बाद उससे चोटा, 8, उसके बाद 0, then minus 2, minus 6, and minus 20, this is descending order next question is, evaluate, evaluate मतलब value find out करना, आप देखिए, यहाँ mod है, this is not bracket, mod इसका मतलब क्या होता है, mod का, कि इसके अंदर जो भी negative number लिखा हो, any negative number written inside the mods, mods के अंदर अगर कोई भी negative number है, तो हमेशा उसको positive बना दिया जाता है, negative sign खतम हो जाता है, तो अब हम इसको solve करते है, देखिए, 30 minus, यह mod के बाहर वाला है, यह, अब mod के अंदर minus 21 है, तो इसका क्या बन जाएगा, negative sign खतम हो जाएगा, अब 30 में से 21, आप minus कर दीजिए, तो क्या आएगा, 9 is the answer, same way, second part, mod 25, तो 25 खाल ली, बीच में यह जो negative sign है, यह, अब mod 18, that is 18, तो 18, 25 में से 18, आपने minus किये, that is 7, next is, 6 minus, mod of 4, mod of minus 4, mod of minus 4 is 4, तो 6 minus 4, that is 2 answer, mod of 125, 125, प्लस, अब पहले से ही plus नमबर है, तो बच्चे क्या करते हैं, उसको negative बनाना शुरू कर देते हैं, नहीं, plus का plus ही रहना है, mod का मतलब है, negative को खतम कर रहा, this is, 235, next, filling the blanks, first is, 0 is greater than every, 0 किसे बढ़ा है, अभी मैंने number line पे आपको explain किया था, कि 0 is greater than every, negative integer, किसी भी negative integer से, 0 हमेशा बढ़ा रहेगा, modulus, mod is the short form, जो पिछले equation में हम लें यूज की, modulus of a negative integer is always positive, कोई भी negative integer अगर mod में लिखा गया है, तो that will give you a positive result, the smallest positive integer, यह number line थी, दोबारा इसको देखिए, 0, 1, 2, 3, 4, 5, so on, this is minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 and so on, तो सबसे छोटा positive integer कौन सा है, positive, 0 जो है उसको ना negative में गिना जाता है, ना positive में गिना जाता है, तो minus, यहाँ से शुरू हो रहे है, यह सबसे छोटा positive integer, that is 1, largest negative integer, सबसे बड़ा negative integer is minus 1, क्योंकि जैसे जैसे इधर जाते जाएंगे, यह numbers छोटे होते जाएंगे, so that is minus 1, every negative integer is less than every dash integer, हर एक negative integer जो है, वो less है, हर positive integer से, हर एक negative integer, हर एक positive integer से less है, so students, this is all about exercise 1.1, hope you have got it, Hello students, myself रजनी भातिया, चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं, exercise 1.2, integers, integers क्या थे, पिछली exercise में भी हमने पड़ा कि जितनी numbers, number line पे आते हैं, चाहे वो zero हो, negative numbers हों, positive numbers हों, वो सारे integers हैं, अब यहाँ आपने find the value of integers, first question यह है, first part, 32 plus 15, simple, 32 को 15 में plus कर दीजिए, आपका answer आजाएगा, 5 and 2, 7, 3 and 1, 4, आप यहाँ देखिए, B path में, अब यहाँ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, कि पहला number क्या है, 17, plus, then bracket, then minus 18, अब आप याद रखिए कि plus into minus, minus होता है, ठीक है, यहाँ आप यह चीज़ें याद रखिए, अगर plus को multiply, bracket का मतलब होता है, plus को minus से multiply हो रहा है, तो हम negative ही लिखेंगे, plus को plus से multiply हो रहा है, तो plus लिखेंगे, और अगर negative को negative से multiply हो रहा है, तो हम plus लिखेंगे उसको, जैसे यहाँ देखिए, simple language में आप इसको ऐसा याद रख सकते हैं, कि अगर bracket के बाहर plus का sign है, अंदर वाली term का sign change नहीं होगा, क्योंकि plus into minus होता है, 17 minus 18, आप देखिए, 17 plus का number है, और 18 minus का number है, तो जब दो numbers का different sign है, तो उस case में हमने क्या करना है, एक term plus की है, एक minus की है, हमने minus करना है, 18 में से 17 minus की है 1, लेकिन sign greater term का आना है, अब इन में से, अगर आप signs को छोड़ दें, तो क्यों काँ सा बड़ा number है, 17 या 18, 18, 18 का sign क्या है, negative, तो बड़ी term का हमने sign लिखना है, दोबारा देखिए, 17 plus bracket, bracket का मतलब होता है multiply, अब अगर bracket के बाहर plus है, तो हम bracket के अंदर की term का sign change नहीं करेंगे, अगर यहां बाहर minus लिखा होता, फिर हम इसका sign change करते, तो यह हो गया minus 18, आप दो terms आपके पस बन गई, एक term plus की है, एक minus की है, हमने क्या करना है, minus करना है, और sign greater term का लगाना है, तो 18 में से 17 minus कर लिए, और बड़ी term जो है, sign के बिना, बड़ी term 18 और यह 17, तो बड़ी 18 हो गई, उसका sign क्या था negative, तो हमने यहां negative लगा दिया, जैसे जैसे आगे parts आएंगे, आपको easily clear हो जाएगा, आप देखिए, यहां पर minus 25 plus 21, कोई bracket नहीं है, एक term plus की है, एक minus की है, तो एक term plus की है, एक minus की है, हमने करना minus है, हम minus करते हैं, 25 में से 21 minus की है, तो हमारे पास आगे 4, और greater term का sign, greater term, बिना sign के greater term कौन सी है, 25, 21, 25, नेगेटिव, तो वो लगेगा, next is minus 8, bracket के बाहर क्या है, plus, तो sign change नहीं होगा, minus 11, आप देखिए, दोनों ही terms minus की आगई है, यह भी minus, यह भी minus, तो इस case में हमने क्या करना है, इस case में हमने terms को plus करना है, इसको इस तरह से समझेए, कि आप minus मतलब, आप 8 रुपे किसी को दे रहे हैं, 8 रुपीज आपने पहले दिये, दिये, minus दिये होता है, plus दिये होता है, तो उसके बाद आपने 11 रुपीज और किसी को दे दिये, तो आपकी pocket से total कितने पैसे निकल गए, 8 पहले निकले थी, 11 बार में निकले, 11, 8, आपकी pocket से total कितने निकल गए, 19 with negative sign, तो इसको इस तरह से भी याद रख सकते हैं, कि जब दोनों ही terms minus की हो, तो करना हमने plus है, और sign हमने negative लगाना है, दोनों terms negative है, उनको plus कर दीजी और minus का sign लगा दीजी, तो this is minus 19 answer, next is minus 85, minus minus 10, आप देखें bracket के बाहर क्या लिखा है, minus, तो अब bracket के बाहर minus है, तो अंदर वाली term का sign change हो जाएगा, minus into minus plus होता है, तो जब बाहर bracket के बाहर minus है, simple language में आप इसको इसतरह से कर सरते हैं, कि जब bracket के बाहर plus होता है, तो अंदर की term का sign change नहीं होता, bracket के बाहर minus है तो अंदर के term का sign change हो जाएगा this is plus 10 minus 85 plus 10 again दो terms बन गई एक plus की minus की तो आपने क्या करना है इनको करना minus है minus कर दीजी और greater term का sign लगा दीजी नेक्स minus 62 minus अंदर लिखा है 52 कोई sign ने लिखा जब अंदर कोई sign ने लिखा तो मतलब plus है आपने इसको minus मना देना क्योंकि bracket के बाहर negative था अब यह देखिए दोनों terms ही minus की आ गई करना क्या है उनको plus और sign क्या आएगा minus का this is answer next is also same solve the following यहाँ two terms थी अब यहाँ three terms आ गई this is minus 3 plus 7 और देखिए plus से bracket open हो रही है तो first two terms यह इनको solve करके क्या आएगा देखिए एक term minus की एक plus की करना हमने क्या है minus sign आना है greater term का तो this is plus 4 starting में अगर आप sign नहीं भी लिखते तो understood होता है कि 4 का मतलब plus 4 ही है minus 8 आप देखिए दो terms अगेन आ गई एक term plus की एक minus इसकी हमने फिर से उसको minus करना है 8 minus 4 कितने हो गए 4 और greater term का हमने sign लगा देना है this is minus 4 next is minus 2 अब देखिए minus है bracket के बाहर तो जब minus से bracket open होगी तो term का sign change हो जाएगा और यहाँ minus से bracket open हो रही है तो term का sign again change हो गया आप पहली दो terms ले ले जिए minus 2 plus 1 एक term minus की एक plus की करना क्या है minus 2 में से 1 minus की अब आ गया greater term का sign लगा देना है और minus 4 अगला जो है तो अब यह दोनो terms minus की हो गई तो करना क्या है plus और sign क्या आना है minus का this is minus 5 answer next, third question find the value of this is 15 minus bracket minus 5 plus 12 plus minus 8 plus minus 3 same rules लगाते हुए अब terms जितनी जादा होंगी rule को ही रहेगा देखिए 15 अब minus से bracket open हो रही है तो plus 5 minus into minus plus यह इसके साथ कोई sign नहीं है same plus 12 आएगा plus से open करेंगे तो minus 8 का minus 8 रहेगा plus से open करेंगे तो minus 3 रहेगा आप देखिए अब इसमें यह plus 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 तीनों टाम्स प्लस की इनको plus कर लेजे 15 plus 5 कितने होगे 20 20 और यह 12 20 plus 12 minus 8 minus 3 आप देखिए दो दो टाम्स को सॉल्व करके करेंगे तो easy होगा अब next two terms 32 minus 8 minus 3 आप देखिए 32 अब यह टाम्स लेने जिए 32 में से 8 minus करें steps में चलिए कहीं पे भी कुछ भी अपनी तरफ से लगाने की ज़रूरत नहीं है जैसे जैसे steps आते जाती हैं वैसे आप उनको सॉल्व करते जाहिए देखिए next minus 32 minus से प्रेकेट हो रही है तो plus 11 minus 25 plus 27 minus 13 minus 7 अब देखिए यहाँ terms जो है plus और minus की mix आ रही है तो हमारा अगला step क्या होगा हम plus की सारी terms इकठी कर लेते है minus की सारी इकठी कर लेते है यहाँ फिर same way 2-2 solve करते जाहिए और answer निकालिए easy यही रहेगा कि आप plus terms को कठा कर लेजिए 11 plus 27 यह दो terms plus की थी हमने इकठी कर ली अब negative इकठी कर लो minus 32 minus 25 minus 13 minus 7 देखिए अब इन plus वली terms को plus कर लेजिए 7 and 1 8 2 and 1 3 और यह देखिए यह सारी terms negative है सारी की सारी terms negative है तो हम इसको सब को plus कर लेगे और sign आएगा minus का 13 7 20 अब आप इनको plus 1 by 1 भी कर सकते हैं और इस तरह से एक अठा भी कर सकते हैं this is minus 77 आप एक term plus की होगी एक minus की होगी आप इनको solve कर लेजिए तो 77 minus 38 करिए 39 with बड़ी term का sign minus sign maths में एक ही sum को solve करने के बहात सारे ways होते हैं आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं कि यह two terms solve कर ली then फिर two कर ली then फिर two कर ली फिर two इस तरह से भी किया जा सकता है बट वो थोड़ा लंथी हो जाता है तो short method क्या है कि terms plus वाली कर लो minus वाली कर लो plus वालो को अलग से plus कर लो minus वाली सारी negative सारी plus करके उनको negative sign दे दो then दो terms हो जाएंगे आप उनको solve कर सकते हैं next is fill in the blanks using properties of addition and subtraction of integers देखिए कुछ properties है addition की और subtraction की जिनको मैं साथ साथ आपको explain करती जाओंगी 10 plus this is greater bracket minus 5 plus minus 7 तो यहाँ आप क्या आना चाहिए 10 और 5 इकठे हो गए तो पीछे क्या रह गया term जो यहाँ लिखी जाएगी that is minus 7 इस property को हम कहते हैं associated property of addition तीन terms होती है चाहे आप पहली दो को पहले प्लस कर लो बाद में तीसरी प्लस करो या पिछली दो को पहले प्लस कर लो बाद में उसमें first time add करो answer will be same तो इसको हम associative property कहते हैं 25 minus 10 this is commutative property कि addition में चाहे आप पहला number पहले लिखके दूसरा बाद में लिखके करो यहां दूसरा पहले और बाद में first तो answer will be same 20 plus dash is equal to 15 plus dash देखे आ प्लस B A is general term for this A plus B is equal to B plus A इसका मतलब B क्या था 15 और यहां A is 20 minus 12 plus 37 is equal to 37 plus minus 12 this is 13 plus dash minus 2 is equal to 13 plus minus 7 पिछली दो terms पहले प्लस हो रही है बाद में first इसमें पहले दो terms हो रही है then 13 plus dash minus 2 is equal to 13 plus minus 7 plus dash तो यहां कौन सी term आएगी यहां minus 7 और यहां minus 2 minus 17 plus dash minus 17 plus dash equals to minus 17 तो इसमें हम क्या add करें के same ही answer रहे हैं हम zero add करेंगे zero is the additive identity zero को हम additive identity भी बोलते हैं और यह जिस भी number में add होती है कोई difference नहीं आता number same रहता है now let's come to question number 5 the difference between two integers is minus 10 if first integer पहला integer अगर 17 है तो find the value of other integer कि दो integers हैं उनको जब हम minus करते हैं तो हमारा answer कितना आता है minus 10 उन में से एक integer 17 है दूसरे integer की आपको value find out करनी है first integer मतलब पहला integer जो पहले number पे लिखा जाएगा that is 17 तो दूसरे number पे क्या लिखा जाए कि उसमें से जब हम minus करें दोनों numbers को तो हमारा answer minus 10 है now let second number second number को हम मान लेते हैं कि वो x है तो पहला number first integer minus second integer इनका answer क्या आना चाहिए minus 10 look at this minus x is equal to minus 10 यह 17 इस तरफ जाएगा अब equations को याद कीजिए कि side change होती है तो sign भी change होता है तो 17 जो है वो plus के sign के साथ है तो इस तरफ जाके क्या होजेगा minus 17 तो minus x is equal to अब देखिए दोनों terms minus की कर देना है plus sign आएगा minus का अब देखिए equal to के इस तरफ भी minus हो इस तरफ भी minus हो terms का तो minus x is equal to minus 27 मतलब x is equal to 27 दोनों ही negative है वो खतम हो जाएगा तो x is equal to 27 मतलब second integer other integer जो है वो क्या है is equal to 27 अब आप इसको check भी कर सकते हैं देखिए 17 minus 27 तो क्या आएगा हमने इन दोनों का difference करना था ना तो 17 में से minus 27 किये तो answer क्या आएगा देखिए एक term plus की एक minus की करना minus है sign greater term तो answer minus 10 आ रहा है इसका मतलब other integer is 27 next write three consecutive odd integers consecutive क्या होते हैं जो counting में एक साथ आते हैं odd integers succeeding succeeding का मतलब होता है इससे पड़े इससे ज्यादा इसमें number plus करना है आपने तो minus 93 odd भी जाहिए देखिए जब हमें consecutive integers चाहिए होते हैं तो हम plus 1 करते हैं अब consecutive odd integers चाहिए इसके बाद जो next आएगा वो तो even होगा तो odd जाने के लिए हमें plus 2 करना पड़ेगा तो minus 93 plus 2 पहला क्या आगया? minus 91 फिर minus 91 plus 2 that is minus 89 तो minus 89 plus 2 that is minus 87 तो three consecutive odd integers succeeding minus 93 are minus 91, minus 89, minus 87 next is at sunrise the outside temperature was 7 degree below 0 sunrise temperature at sunrise sunrise पे कितना temperature है? जब सूरज उगा तब temperature था 7 degree below 0 यानिके minus 7 below 0 मतलब 0 से नीचे minus 7 degree Celsius in afternoon temperature rose by 13 degree 13 degree से temperature बढ़ गया afternoon at afternoon temperature क्या था? temperature is equal to plus 13 जो पहले था उससे 13 degree जादा हो गया and then night में fall करता है at night temperature क्या था? fall करना fell मतलब second form of fall काम हो जाना गिर जाना that is minus 8 degree तो what is the temperature at the end of the day? तो at end of day क्या temperature होगा? temperature will be this is minus 7 degree plus 13 degree and minus 8 degree इन तीनों को अपसॉल्व कर लीजिए that is आप पहले दो रिखिए 13 में से 7 minus की है तो कितने हुए? 6 degree plus का क्योंकि बड़ी टर्म का साइन लगाना है then minus 8 degree Celsius तो अब एक टर्म प्लस की एक minus की that is minus 2 degree end of the day temperature will be minus 2 degree coming to the next question Manjeet Singh has a bank balance of rupees minus 430 Manjeet Singh का bank balance क्या है? minus 430 rupees यानि कि उसने bank के already 430 देने हैं उसके account में से पैले से ही 430 लेस है वो at the start of the month then what was the bank balance after he deposited rupees 250 उसने बाद में कितने पैसे जमा करवा दिये? 250 तो आब उसका bank balance कितना होगा? at start of month balance कितना है? balance is rupees minus 430 he deposited कितने पैसे जमा करवा है? deposit का मतलब होता है? जमा करवाना he deposited money कितनी? rupees 250 अब बुच्चू की deposit किये हैं तो plus होगा इसके बाद उसका balance कितना होगा? that is minus 430 rupees minus 430 plus 250 कितना balance होगा? देखे एक ताम plus की एक minus की हमने इनको minus कर लेना है? 1312 feet below the sea level तो what is the difference between these two elevations? इन दोनों elevations के बीच में कितना difference है? आपको ये बताना है तो आप देखे ए elevation of Mount Everest वो कितने आएगी? 29028 feet अब elevation of Dead Sea Dead Sea below है अब देखे वो above है plus sign ये below है negative sign इतना feet इनका difference निकालना है अब difference क्या होगा? 29028 with plus sign अब एक term difference के लिए minus डालेंगे bracket डालेंगे क्यों? क्योंकि हमारे पास term के साथ already negative sign है feet तो अब आप इसको solve करिए 29028 minus से bracket open होगी तो minus plus हो जाएगा 1, 3, 1, 2 feet अब दोनों ही term plus की है आप इनको simply plus कर लेंगे and this is 30340 feet 30340 feet next है in a quiz team A scored 17 minus 15 30 team B का score क्या है minus 15 पहले आए then 70 then 30 and team C का score क्या 30 70 and minus 15 which team scored better what is your conclusion कौन सी team ने better score किया आप बताएए और आपका conclusion क्या है इससे देखे team A team A का score क्या है 70 minus 15 और 30 इनको plus करना है आपने तो इनको solve करिए this is 70 minus 15 चुकि bracket plus से open हो रही है और plus 30 तो solve करके क्या आएगा 70 में से 15 को minus कर लीजिए कितने आएँगे 55 with plus sign और 30 55 और 30 कितने होगे 85 तो पहली team का score है plus 85 team B team B का score क्या है minus 15 plus 70 plus 30 इसको भी इसी तरह से solve करेंगे देखिए पहली दो टर्म 17 में से 15 आपने minus करने है that is 55 plus का sign plus 30 that is plus 85 next team C का score 30 plus 70 plus minus 15 तो 30 तो 30 प्लस 70 100 प्लस माइनस माइनस ही रहेगा 100 माइनस 15 that is 85 प्लस का तो सारी teams का equal score है तो which team score better? all teams scored same उनका same score है सबका और what is your conclusion? हमारा conclusion क्या है कि integers can be added in any order कि सबका score देखिए सेम ही था 70 minus 15 और 30 बस आगे पिछे करके लिखा हुआ है तो हम integers को किसी भी order में add कर सकते हैं answer same रहेगा तो associative property is followed and integers can be added in any order this is all about 10th question now come to question number 11 इसमें आपको teams के score दिया हुआ है round 1, round 2 में team A का score ये है team B का score ये है C आपको पहले पहले दो rounds के बाद का score पता करना है then round 3 and round 4 फिर final score पता करना है और बताना है कि कौन सी team position 1 पे है कौन सी 2 पे है और कौन सी 3 पे है तो देखिए 7 minus 3 plus का 7 minus 3 this is 4 plus minus 9 and 5 बड़ी turn का sign लगाएंगे minus 4 8 minus 2 6 plus का 7 और 0 7 plus sign जब कोई sign नहीं होता मतलब plus है यहाँ पे भी plus है तो this is plus 1 आप देखिए round 3 के बाद round 3 पे उसको score मिल रहा minus 2 और round 4 में 6 तो इन दोनों को solve करेंगे तो क्या आएगा again plus 4 अब यहाँ solve किजिए final score क्या होगा plus 4 plus 4 plus 8 same यहाँ यहाँ पे इनका score find out किजिए plus 7 minus 5 that is 2 plus this is plus 1 यह minus 2 और this is 4 minus 2 2 अब यहाँ से देखिए यह वाला और यह वाला number आप आप आड किजिए minus 4 plus 2 minus 4 एक term minus की और plus 2 greater term तो इसका answer आएगा minus 2 इनका final score होगया 6 plus 1 plus 7 यहाँ 7 minus 2 plus 5 और 1 और 2 plus 3 तो score क्या होगया team A का final score है plus 8 B का minus 2 C का plus 7 plus 5 D का और C का plus 3 तो कौन सी position 1 पे आएगी team obviously team A then उसके बाद plus 7 मला second आएगा team C and then team D third position पे team D है next is MCQs minus 5 plus 5 देखिए प्रेकेच हो है plus से open होगी तो minus 5 plus 5 minus 5 plus 5 0 तो 0 is the answer D is the right option minus 10 और plus से ब्रेकेट ओपन होगी तो ये सेम ही रहेगा minus 10 minus 12 this is minus 22 दोनो टर्म्स negative हैं plus कर देंगे sign negative आजाएगा तो this is minus 22 C is the right option next is minus 1 bracket open minus से हो रही है तो minus 1 minus plus हो जाएगा minus 1 plus 1 0 0 यहाँ option है नहीं तो D none of these इन में से कोई भी आंसर correct नहीं है next is fourth part which of the following statement is incorrect इन में से कौन सी incorrect है कौन सी sum of two integers is also integer सही है दो integers को plus करेंगे तो answer integer में ही आएगा यह plus number आएगा यह minus आएगा यह 0 आएगा for all integers A and B A plus B is equal to B plus A कि integers दो अगर कोई भी हो तो उनको हम किसी भी order में add कर सकते हैं 2 plus 3 भी 5 होता है 3 plus 2 भी 5 होता है तो this is also correct next is difference of two integers is also an integer yes दो integers को हम minus करेंगे तो वो भी एक integer ही होगा this is also correct next है subtraction of integers is commutative commutative मतलब हम किसी भी order में integers को subtract कर सकते हैं तो यह गलत statement है देखिए कैसे 5 minus 3 करेंगे तो वो 2 होता है और 3 minus 5 करेंगे तो वो minus 2 होता है तो उनको हम किसी भी order में subtract नहीं कर सकते subtraction of integers is not commutative which of the following is correct अब इन में देखिए कौन सी correct statement है minus 7 minus 3 तो यह correct नहीं है देखिए यहाँ minus 7 है यहाँ minus 3 इनका answer minus 10 आएगा जबकि हम यह करेंगे तो इसका answer plus 10 आएगा minus 7 plus 3 is equal to 3 plus minus 7 this is correct क्योंकि यहाँ पे भी answer minus 4 आना है यहाँ भी answer minus 4 आना this is incorrect क्योंकि यहाँ negative बाहर है यहाँ plus negative बाहर आगा के minus और plus अंदर कर दिया गया तो this is correct बाकि सारे incorrect है तो I hope you have got this exercise Hello students आपके सामने फिर से हाजर हूं आपना next video लेके exercise 1.3 chapter 1 class 7 find the product of product का मतलब क्या होता है multiply यानि कि जो numbers आपको given है उनको आपने multiply करना है आप चुकि यह integers हैं यहाँ पे कुछ positive number होंगे कुछ negative होंगे तो आपने यह ध्यान रखना है कि जब भी minus into minus यानि कि कोई term minus की होगी minus a into minus b a means any number b means any number दोनों number अगर negative होंगे तो हमने इनका product तो करी लेना है a into b लेकिन minus into minus हमेशा plus होजाता है तो answer में plus आएगा आप simple way में इसको इस तरह से भी याद रख सकते हैं कि जब product में एक ही minus हो तो minus आएगा जब 2 minus हो तो plus हो जाएगा 3 minus हो तो minus हो जाएगा यानि कि अगर minus even times आ रहा है तो answer plus में आएगा और अगर minus odd times आ रहा है यानि कि एक बार minus है 3 बार minus है 5 बार minus है तब answer में minus होगा क्योंकि minus multiplied by minus plus होता है और plus multiplied by minus या minus पहले हो, term में, बाद में plus हो, तो इन दोनों में answers में minus लगता है, simply आप इसको ऐसे याद रखेंगे कि product करते वक्त अगर question में एक बार minus आया है, तो answer में minus आएगा, और अगर दो बार minus आया है, तो plus हो जाएगा, चलिए जब आप हम यहाँ solve करते हैं, examples में आप इसको easily सम आप देखिए, यह है minus 15 into 0, 15 zeros, किसी भी number को 0 से multiply करो, तो 0 ही रहता है, अब चुकि यहाँ एक बार minus है, तो answer में minus आना चाहिए था, लेकिन 0 एक ऐसा number है, जो आप प्लस होता है, ना ही minus, वो neither negative nor positive, 0, 0 ही होता है, तो 0 answer आएगा, अब यहाँ देखिए, minus 35 into 1, minus 35 into 1, तो पहले simply 35 into 1 कर लिजिए, 35 ones are 35, और minus into plus, तो minus, यहाँ आप कह सकते हैं कि question में सारी बार, एक ही बार minus आया है, तो answer में minus आएगा, minus into plus, क्या होता है, that is minus, अब यहाँ देखिए, 13 into 12, this is 13 into 12, 12 threes are 36, 3 carry, 12 ones are 12, और 3 15, आद देखिए, answer क्या है, minus और minus, दो बार आया है, यहाँ पे, minus 13 into minus 12, तो answer plus में आएगा, आप चाहें इस plus को नहीं भी लिखेंगे, तब भी चलेगा, क्योंकि जब term के साथ कोई sign नहीं होता, तो it means positive, now, minus 20 into 16, minus 20, 20 minus का और 16, अब इसको multiply कीजिए, 320 आप चुकि minus into plus है, तो यह minus आएगा, अब यहाँ आप देखिए, 15 into 4, minus 15 into minus 4 into minus 5, तो 15 forza, 60, minus into minus plus हो गया, into minus 5, तो 300 with negative sign, तो plus into minus minus, तो देखिए, यहाँ answer question में कितनी बार minus आया था, 1, 2, 3 times, यहनि के odd time minus आया, तो हमने इसमें minus लगा दिया, आप इसको बोथ वे याद रख सकते हैं, आप यहाँ देखिए, minus 2, minus 5, minus 4, minus 10, तो देखिए, यहाँ, 5, 2 za 10, minus minus plus हो गया, into minus 4 into minus 10, again, 10, 4 za 40 with negative sign, और यहाँ, into 10, 40, 10 za 400 minus minus plus, ठीक है जी, तो 400 plus, तो यहाँ देखिए, 1, 2, 3, 4, 4 times minus आया था न, तो हमारा answer plus में आ गया, minus into minus plus, minus into minus plus, plus में answer आ गया, उमीद है कि आपको यह समझ आया होगा, चलिए, अब हम चलते हैं, question number 2 पे, this is question number 2, verify, verify मतलब आपने बताना है, कि यह जो terms left-hand side पे लिखी है, equal to right-hand side के, यानि कि दोनों तरफ सेम answer आता है, तो यह property है, 15 into bracket में 9 plus 6, this is distributive property of multiplication over addition, यानि कि इसमें हम ऐसे करते हैं कि बाहर जो term होती है, multiply में, उसको पहले first term से भी multiply करना, then second से भी, जैसे 15 into 9 और 15 into minus 6, इसी property को आपने verify करना है, आपने बताना है कि दोनों तरफ सेम answer आता है, तो चलिए हम इसको LHS और RHS के हिसाब से solve करते हैं, this is LHS, this is RHS, 15 into 9 plus minus 6, 9 plus into minus, मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था, कि जब हम plus से bracket open करते हैं, तो sign में कोई change नहीं आता, 15 into 9 minus 6 is 3, 15, 3 is a 45, this is answer, now come to right hand side, इसमें आप क्या करेंगे, इन दोनों को पहले हैं, 15 into 9, 135 plus 15 into minus 6, minus 90, now 135 plus से bracket open होगी, तो minus 90, 135 minus 90, that is 45, तो RHS और LHS answer is same, LHS is equal to RHS, hence verified, हमारा verification पूरी हो गई, कि LHS, RHS के equal है, दोनों तरफ सेम answer आया, same way, next question, इसको भी इसी तरह से LHS, RHS से हम solve करेंगे, 18 into, पहले bracket solve होगी, minus 5, plus into minus minus 4, plus से bracket open हो रही है, minus 4 ही रहेगा, अब जैसे कि आपको पता है, दोनों terms negative हैं, तो क्या करेंगे, plus और sign आएगा, minus का, 5 plus 4, 9, minus 9, now 162, इनका हमने product कर दिया, और minus के साथ, 18 into 9, 7, 9 and 7, 16, 162, और इनको plus into minus, minus, this is the answer of left hand side, अब हम अपनी दूसी साइट पर आते हैं, 18 into 5, 18 into minus 5, तो 18 into minus 5 आप कर लेजिए पहले, देखिए इस bracket का मतलब क्या है कि पहले ये दो numbers multiply होंगे, plus ये दो numbers multiply, फिर जो इनके answers आएंगे, वो आपस में add यां subtract होंगे, minus 90, plus, minus 72, now next step, minus 90, plus से bracket open करेंगे, minus 72, अब आप इस दोनों को add कीजिए, क्योंकि दोनों ही term negative हैं, तो दोनों को add करके आप minus के sign के साथ present करेंगे, 162, minus 162, minus 162, LHS is equal to RHS, hence verified. Next question is fill ups, 15 into dash is equal to 0, आप सबको पता है कि किस number से हम multiply करें, कि answer 0 आजाए, तो 15 into 0 is equal to 0, अब minus 25 into dash is equal to 25, इसको में किसे multiply करूँ, कि मेरे पास plus का 25 आजाए, यानि कि दोनों, एक तो 25, ones are 25 होता है, और minus into minus plus होगा, तो हम इसको minus 1 से multiply करतेंगे, अगें यह है closure property, multiplication की, minus 15 into 8 is equal to 8 into minus 15, यानि कि आप integers को किसी भी वे में multiply कर सकते हैं, अगर आप 4 into 8 करते हैं, तब भी 32, और 8 into 4 करते हैं, तब भी 32 होता है, next, this is again, distributive property of multiplication over addition, तो minus 10 into minus 15 plus minus 5, तो minus 10 into minus 15 होगा, इसको इससे भी multiply होगा, इसको इससे भी होगा, तो minus 10 into 15, minus 15, और minus 10 into minus 5, तो यहां आ जाएगा minus 15, again, associative property of multiplication, यानि कि किसी भी वे में हम 3 integers को भी multiply कर सकते हैं, उनका order change करने से भी answer same रहता है, जैसे 1 into 2 into 3 करें, तो भी 2 1s are 2 and 3 2s are 6 आएगा, और अगर 3 into 2 into 1 करें, 3 2s are 6 into 1, that is 6, किसी भी order में हम integers को multiply करें, तो answer same रहता है, तो minus 6, this is 18 is here and minus 5, यहां आ जाएगा, next is question number 4, find the product using properties, इसमें आपने property भी mention करनी है, कि आप कौन सी property लगा के, answer find out कर रहे हैं, this is 15 into minus 20, plus minus 20 into minus 5, देखें students, आपको यहां क्या चीज कॉमन दिख रहे हैं, देखें, terms कहां है, यह एक term है, जब बीच में plus या minus हाई, तब दूसरी term स्टार्ट होती है, तो इसको हम एक ही term consider करेंगे, क्योंकि multiply हो रहा है, और इसको हम एक term consider करेंगे, अब आपके पास actually दू terms हैं, यह plus 10, इस में से आपको कौन सी चीज कॉमन दिख रही है, कॉमन मतलब एक जैसी है, पहली term में भी, दूसरी term में भी, that is minus 20, देखें यहां भी है और यहां भी है, तो आप उस minus 20 को बाहर ले लेंगे, then multiply और bracket लगाएंगे, अब पीछे क्या रह गया था, इस में से minus 20 हम कॉमन ले चुके हैं, left is 15, और plus, और यहां से भी minus 20 जा चुका है, तो what is left, minus 5, this is called distributive property, distributive property आप यहां यूज कर रहे हैं, reverse of distributive property, minus 20 into, अब आप इसको solve कीजिए, 15 plus से bracket open होगी, तो same sign, 15 minus 5, minus 20 into 10, देखिए एक term plus की है, एक minus की है, तो हम करेंगे minus और greater term का sign, तो plus का sign आजाएगा, then minus 20 into 10, minus 20 into 10, 200 with minus sign, एक term plus की, एक minus की multiply करेंगे, तो minus आएगा, या simply आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं, कि product में एक ही बार minus आया है, तो answer में minus आएगा, this is the answer, Now next, it is 15 into 8 into 50, आप इसमें associative property लगाएंगे, 15 into 8 into 50, this is associative property of multiplication, 15 into, इसको multiply कीजिए, 400, आप आप इन दोनों को multiply कर लीजिए, this is 6000, इसमें minus का कुछ नहीं है, तो हमारा simply plus में answer आएगा, Next is 8 into 40 minus 5, this is, इसमें हम distributive property of multiplication over subtraction use करेंगे, this is distributive property, this is 8, देखें जैसे पहले भी मैंने explain किया, कि A into B minus C हो, तो A into B, first term into bracket की first term, फिर ये बाहरवाली term into second term और बीच में जो भी sign हो, plus या minus जो भी हो, वो लगाएंगे, तो 8 into 40 minus 8 into 5, this term into this term, minus this term into this term, तो this is 320 minus 40, 320 minus 40 that is 280, बड़ी term का sign, 320 is greater, तो उसका plus sign हमने लगा दिया, this is all about question number 4, now let's come to question number 5, in a class test, containing 15 questions, एक class में test हुआ, जिसमें कितनी questions थे, total 15 questions थे, two marks were awarded for correct answer, जब कोई बच्चा correct answer देता है, तो उसको two marks मनते हैं, और अगर कोई wrong answer देता है, incorrect answer देता है, तो उसका minus 1 हो जाता है, यानिके negative marking होती है, और 0 मिलता है for not attempting, मतब अगर आपने question attempt नहीं किया, तो it doesn't make any difference, वो 0 ही रहेगा, now one girl, kritika, gets 5 correct answers, and 10 incorrect answers, what is her score, तो correct answers कितने हैं, 5 correct answers, marks for 5 correct answers, that is 5 into 2, 10 हो गए, plus के sign के साथ, marks for incorrect answers, incorrect answers कितने हैं, 10, तो 10 incorrect answers के कितने marks उसके होंगे, 10 into minus 1, minus 10 हो जाएंगे, तो उसका final score क्या होगा, score is equal to 10 plus का, और minus 10, 10 plus minus 10, 2 scores को add करते हैं, तो this is 10, plus से bracket उपगी, तो same 10 minus 10, that is 0, तो उसका कितना score हो गया, she got 0 score, उसको 0 marks मिले, second part of the same question, this is, Rohan gets 7 correct, and 7 incorrect, out of 14 questions, और he attempted, जो उसने 14 question attempt के, तो एक उसने attempt नहीं किया, it will not make any difference, क्योंकि वो 0 रहेगा, तो what is his score, now marks for 7 correct answers, correct answers 7 हैं, तो एक correct answer के लिए plus 2 मिलते हैं, तो 7 into 2, 14, plus 14 उसके marks हो गए, correct के लिए, marks for 7 incorrect answers, that is, जो deduct होंगे, उसके marks, क्या होंगे 7 into minus 1, minus 7 हो जाएगा, तो उसका score क्या होगा, that is 14 plus minus 7, 14 plus minus, तो minus 14 minus 7, that is 7, तो he will get 7 marks, this is all about question number 5, question number 6, MCQs, minus 19, minus bracket 13 is equal to, now look at this, minus 19, bracket minus से open हो रहा है, तो अंदर कोई sign नहीं है, मतलब plus, this is minus 13, minus 19, minus 13, दोनों ही term क्या है, minus की करेंगे plus, और sign आएगा minus का, तो answer is minus 32, a is the right option, next, minus 6 into minus 5 into 0, अब आप ये याद रखिए कि जहां भी, कोई भी नंबर चाहेए, वो कितना मर्जी बड़ा होई, when it is multiplied by 0, answer is always 0, so a is the right option, 0 divided by minus 10, कोई भी नंबर, कोई भी नंबर, 0 किसी भी नंबर से दिवाई हो रहा हो, positive हो, negative हो, 1 हो, 2 हो, any, answer is always 0, so a is the right option, next, minus 33 into 102, 202, plus minus 33 into minus 2, that is equal to, now look, minus 33 common, यह रेखें यहाँ पे भी, यह पे भी, यह फर्स टर्म है, यह सेकेंड टर्म है, तो minus 33 दोनों में common है, into bracket 102, plus minus 2, this is minus 33 into 102, plus से bracket open होगी, same रहेगा, minus 33 into 100, 102 minus 200, तो this is minus 3300, B is the right option, then 101 into minus 1, plus 0 into minus 1, तो what is common, यह रेखें यह, distributive property है, minus 1 is common into 101 plus 0, so minus 1 into 0, किसी में भी add हो, same ही रहता है, तो this is minus 101, 101 into 1, that is 101, और plus into minus, that is minus, so A is the right option, I think this is all about exercise 1.3, now I hope you have got it, students, किसी भी चीज से घबराना नहीं, जो चीज समझ ना आए, आप comments में उसको discuss कर सक्ते हो, आप question कर सक्ते हो, we will try to answer that, hello students, again I am here in front of you, with exercise 1.4, chapter number 1, integers for class 7, first question is, evaluate, now, ये सारी exercise, evaluate होता है, to find the value, answer find out किजे, ये सारी exercise, divide से related है, तो divide आप लोगों ने, पड़ी होगी, छोटी classes में divide करना, I hope कि आपको आता ही है, तो first question is, 76 divided by 19, देखे, integers दोनों ही positive हैं, इसलिए answer positive रहेगा, इसमें कुछ भी आपको, सोचने की जरूरत नहीं है, simply 76 divided by 19, now, 19, 4's are, 76, तो, answer is 4, with plus sign, this is answer, now, next is, minus 156, divided by minus 12, अब students, आप ये याद रखे, देखे, दोनों, अगर numerator और denominator, दोनों भी minus है, तो ये minus cancel हो जाता है, minus minus खत्तम हो गया, answer आपका, plus में रहेगा, आप इसको divide कीजिए, 156 divided by 12, 12, 1's are 12, 3, उपर से 6, 3's are 36, answer is 13, next is, minus 125 divided by minus 1, अगर दोनों में ही minus है, तो आप 125 divided by 1, that is 125, positive sign के साथ, that is answer, next is, 125 divided by minus 25, अब देखे, numerator में minus नहीं है, सिर्फ denominator में minus है, तो answer में एक minus आएगा, minus, आप इसी तरह से इसको divide कीजिए, 125 divided by 25, 25, 5's 125, तो 5 minus 5 is the answer, 0 divided by minus 5, 0 को आप किसी भी नंबर से divide कर लो, चाहे वो positive हो, चाहे negative हो, smaller हो, greater हो, answer is always 0, same way, minus 15 divided by 5, यहाँ पे देखे, सिर्फ numerator में minus है, denominator में minus नहीं है, देखे, यह rational numbers में, उपर की term को हम numerator बोलते हैं, और नीचे की term को हम denominator बोलते हैं, तो numerator में minus है, denominator में नहीं है, यहनि कि एक ही minus है, तो answer minus में आएगा, और 15 divided by 5, 3 is the 15, minus 3 is the answer, next, let us come to question number 2, write all even integers, between minus 18 and 0, do you remember the number line, यह 0, यहाँ minus 1, minus 2, minus 3, ऐसे so on, यहाँ चलते चलते, यहाँ कही minus 18 होगा, तो अब आपको minus 18 और 0 के बीच के, even integers लिखने हैं, even का मतलग, जो 2 के table में आते हैं, अब जैसे minus 17 के इधर, right side पे क्या आएगा, minus 17, बट वो even नहीं है, हमें even चाहिए, तो आएंगे minus 16, फिर minus 15 और है, minus 14, minus 12, minus 10, minus 8, minus 6, minus 4, minus 2, तो आगे 0, तो you have to go between minus 18 and 0, तो minus 18 भी include नहीं होगा, और 0 भी include नहीं होगा, उनके बीच के even integers, not positive, even integers आपने लिखने हैं, तो आप लिखेंगे, even integers between minus 18 and 0 are, minus 16, minus 14, minus 12, minus 10, minus 8, minus 6, minus 4, minus 2, this is the answer, same way, write all odd integers between minus 9 and 9, same way, आप number line पे यहां कहीं देखिए, minus 9 होगा, तो minus 9 के बीच के odd लिखने हैं, अब minus 9 के आगे, अगर हम देखें, right side पे, तो minus 8 होगा, but that is not odd, odd integers between, minus 9 and 9, that is minus 7, minus 6 नहीं लिख सकते, क्योंकि 6 is even number, आपको odd चाहिए, minus 5, minus 3, minus 1, then 1, 0, 0 is neither even nor odd, minus 1, 1, 3, 5, 7, बस 9 हमने लिखना नहीं, क्योंकि minus 9 और 9 के between में चाहिए, तो these are the numbers, odd integers between minus 9 and 9, next is, by what number should minus 240 be divided to obtain 16, minus 240, किस number से divide किया जाए, कि हमारे पास 16 अंसर आजाए, आप देखिए, minus 240 को हम किस से divide करें, इसके लिए हमारे पास एक method है, आप देखिए, यहां भी negative होना चाहिए, कोई number negative होगा, तभी minus 240 divided by that negative, number तो answer positive में आजेगा, जब यह negative cancel करेगा, तो अब आप क्या करिए, 240 को 16 से divide करिए, 16, 1 is a 16, 8, 16, 5 is a 18, तो 15, तो minus 15 से, it should be divided, आप चेक करके देखिए, minus 240 divided by minus 15, minus minus cancel, and answer is 16, तो it should be, आप लिखेंगे, it should be divided by minus 15, तो minus 15 is the answer, fine, now, next question, question number 5, question number 5 is, find the value of, 125 divided by, 5 divided by minus 1, this is not 15, this is 5, 125 divided by, अब पहले आप bracket solve करेंगे, 5 divided by minus 1, 5 को minus 1 से divide करेंगे, तो क्या आएगा, 125 divided by minus 5, क्योंकि, देखे, 5 को 1 से divide किया, answer is 5, negative आएगा साथ, अब 125 divided by 5, 5, 2 से 10, 2, 5, 5 से 25, this is 25, तो 125 divided by minus 5, that is 25, with negative sign, this is the answer, same way, आप यहां रिखेंगे, 169 divided by 13, brackets को पले, अंदर solve करेंगे, brackets का एक answer बनाएंगे, 169 divided by 13, and this is 26 divided by 2, 169 divided by 13, 13 से divide कर लीजिए, 13, 1 से 13, 3 9, 13, 3 से 39, this is 13, divided by 26, divide by 2 करेंगे, that is again 13, आप 26 को 2 से divide किजिए, तो 2 1 से 2, then 6 2, 3 से 6, that is again 13, तो 13 divided by 13, next step क्या होगा, 13 को 13 से divide किया, answer is 1, when same number is divided by same number, then answer is 1, 5 over 5 is 1, 2 over 2 is 1, 13 over 13 is 1, now next, minus 105 divided by 3, minus 105 divided by 3, then आप देखिए, 105 को 3 से divide किजिए, 3 3 से 9, 3 5 से 15, 35, this is minus 35, divided by 7, now look, minus 35 divided by 7 करेंगे, तो 7 5 से 35 होता है, with negative sign, minus 5 is the answer, next question, simplify, 12 minus, bracket, 8 plus 27, divided by 2 into 8, minus 7, now students, देखिए, इस question simplify होता है, इनको simple form में answer ने कालना, इसके लिए आपको board mass, हमारे पास एक term होती है, वो याद रखनी पड़ेगी, आप इसे question के साथ, इसको note down कर लेजे, board mass, B, O, D, M, A, S, B means bracket, O means off, D means divide, then multiply, this is the serial order of the operations, जो आपको लगाने है, मतलब यह नहीं है कि अगर कहीं divide भी given है, multiply भी given है, add भी given है, तो आप पहले add कर लो, then multiply करो, नहीं, you have to follow this sequence, सबसे पहले bracket solve कीजिए, then off, अगर कहीं off की word आता है, वो solve कीजिए, फिर divide करिए, then multiply करिए, फिर add करिए, और last में आप subtract करेंगे, तो सबसे पहले आप यहां bracket solve करेंगे, bracket, देखे, brackets भी तीन तरह की होती है, यह simple bracket, तो यह सबसे चूटी bracket मानी जाती है, इसको सबसे पहले solve करते हैं, then आती है, curly brackets, इस बड़ी वाली bracket को solve करने की, 12 minus 8, अब यहां पे भी देखिए, plus भी है, divide भी है, तो यहां चलिए, divide पहले, add बाद में, divide, plus 27 को 9 से divide करेंगे, तो 3 आएगा, 12 minus, अब आप इस bracket को solve करेंगे, 8 plus 3 क्या होता है, 11, 12 minus 11, 1 is the answer, answer is, 1, board most को follow करते हुए, आपने यह simplify करना है, come to next question, 7th, this is again, simplify, आप, board most लिख लिजिए, BOD, MAS, इससे आप, कभी भी, mistake नहीं कर पाएंगे, this is 18, minus, 8, minus, curly bracket, 11, plus 30, divided by, now, first of all, आपको, simple, जो bracket है, curve bracket, उसको solve करना है, 4, plus 2, that is, 6, 10, minus, 8, minus, यह bracket अब solve होगा, देखे, इसमें भी, plus और divide है, तो आप, plus, देखे, divide पहले आता है, add बाद में आता है, 11, plus, यह पहले solve होगा, 30, divided by, 6, that is, 5, अगर आप यह, बाद मौस फोलो नहीं करेंगे, तो आपका आंसर कभी भी, exact नहीं आएगा, 10, minus, 8, minus, now, अब यह, curly bracket, 11, plus 5, that is, 16, 10, minus, this is, 8, minus 16, देखे, एक term plus की, एक minus की, हम क्या करेंगे, minus, 16 में से, 8, minus की, 8, answer, minus आएगा, क्योंकि greater term का है, तो this is 10, minus से bracket open हो रही है, तो minus, into minus क्या होता है, plus, यह, minus से bracket हो, open तो अंदर की term का sign change हो जाता है, 8 plus का हो जाएगा, 10 plus 8, that is, 18, answer, बाद मौस को follow करते हुए, हमने इसको solve किया, now, next question, again, MCQs, minus 8, divide by 2, minus 8 को 2 से divide करेंगे, 2, 4's are 8 होता है, with negative sign, तो, यह, B is the right option, minus 7 divided by minus 7, जब minus 7, जब मैंने अभी बोला, कि, same term, same term, दोनों होने, numerator or denominator में, तो answer क्या आता है, that is always, 1, but, minus 1, 49, minus 49, तो इन में से कोई भी answer नही है, 0 divided by 2, 0 को हम किसी भी number से divide करें, answer is always 0, D is the right option, next, 2 false, the quotient of 2 integers, quotient क्या होता है, जो divide करके हमारा answer आता है, is always integer, 2 integers को अगर divide करें, तो answer हमेशा integer नहीं होगा, this is wrong, क्यों, I can give you the reason, अगर हम 7 को 0 से divide करें, 0 एक integer है, 7B एक integer है, तो ये क्या हो जाता है, जब denominator में 0 आती है, that is always not defined, इसकी value आज तक हमें पता नहीं है, तो ये integer नहीं है, so it is false, if A and B are two unequal, and non-zero integers, अगर दो कोई integers हैं, A और B, वो equal भी नहीं है आपस में, और 0 भी नहीं है, उनमें से कोई भी 0 नहीं है, तो then A divided by B is equal to B divided A, this division is never commutative, देखिए, आप 6 को divide करेंगे 3 से, तो answer 2 आएगा, और अगर 3 को divide करेंगे 6 से, तो answer 1 by 2 आएगा, कभी भी answer A divided by B, और B divided by A, answer same, नहीं आएगा, so it is false statement, this is all about exercise 1.4, students, I hope you have got it, any query, any question related to this, you can ask in the comment box, thank you so much.